नाउ इन अभी कमेंट देखा था हमने, कमेंट क्या होता है। नाउ अब हमने कमेंट वाला पोर्शन देखने के बाद नेक्स्ट, अब जब हम अभी इनपुट और आउटपुट देख रहे थे पहले वाले प्रोग्राम्स में, तो हमने एक प्लस का एग्जांपल लिया था कि if we want to add two numbers, हमारे सामने एक मैसेज टाइप होके आया, प्लीज इंसर्ट टू नंबर्स। हमने दो नंबर इंसर्ट करे, तब आगे का प्रोसेस बढ़ता है। तो यहाँ पे अब एक नई चीज इंट्रोड्यूस हुई है कि हमें आ, कोई डेटा इनपुट करना है। तो यहाँ पे अब नई चीज क्या आई है, data. What is a data? तो कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी चीज जो आप कंप्यूटर में इनपुट करवा रहे हैं वो एक डेटा के फॉर्मेट में होता है। डेटा, अब यहाँ पे अभी हम नंबर्स इनपुट करा रहे हैं, तो हम देख रहे हैं एक वर्ड आया नंबर्स। तो इफ डेटा है तो definitely there is a part that is called data types. तो there are different types of datas available. Similarly data का भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होता है। तो जैसे है ना, आ, हिंदी या इंग्लिश लैंग्वेज की जब हम बात करते हैं तो वहां पे भी डिफरेंट डिफरेंट चीजों पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डेटास पे हम वर्क करते हैं। तो यहाँ पे भी आप डिफरेंट टाइप के डेटास पे वर्क करते हो। तो आप उन डेटा टाइप्स के बारे में अभी हम आगे बात करेंगे। किसी भी डेटा को स्टोर करने के लिए हमें आ, जैसे जब हम, क्यों मैं सारी चीजें आपको एसोसिएट करके बता रहा हूँ ह्यूमन लैंग्वेज से, दैट्स वाई मैं हर एग्जांपल आपको ह्यूमन लैंग्वेज से दूंगा। और this is our basic classes to understand the grammar of programming language. That's why अभी हम एक Overview ले रहे हैं, फिर हम धीरे धीरे एक एक टॉपिक्स को आगे जानेंगे। तो यहाँ नेक्स्ट टॉपिक जो आ रहा है, दिस इज कॉल्ड वेरिएबल्स। तो वेरिएबल क्या चीज होती है? जब हम आ, दो नंबर्स को ऐड करने की बात कर रहे थे, तो आपको जब दो नंबर ऐड करने हैं तो डेफिनेटली अगर आपसे कोई कम्युनिकेशन में जनरल वर्बल कम्युनिकेशन हो रही है या रिटर्न कम्युनिकेशन हो रही है, तो आपको उन दो नंबर्स को पहले वर्बल कम्युनिकेशन अगर हो रही है तो आपको दो नंबर अपने दिमाग में सोचने पड़ते हैं कि पहला नंबर टेन होगा, दूसरा नंबर हो सकता है फिफ्टीन होगा। तो ये मैंने सोच लिया और सोच के मैंने इनको अपने दिमाग में स्टोर कर लिया। सिमिलरली अगर मैं लिख के इस काम को करता हूं तो मैंने पहला नंबर लिख लिया फिफ्टीन, दूसरा नंबर लिख लिया सिक्सटीन। तो ऐसे आपको उस नंबर को कहीं टेम्परेरी स्टोर करना पड़ता है।
तो यहाँ पे भी आपको जब कोई डेटा आप इनपुट कर रहे हो तो you need to store them in your computer's memory. And store करने के लिए, कंप्यूटर की मेमोरी में किसी भी डेटा को स्टोर करने के लिए Programming लैंग्वेजेस में हम लोग वेरिएबल्स को यूज करते हैं। टेक्निकली उनको वेरिएबल कहा जाता है। लाइक like, वेरिएबल को फिर हम डिफाइन कर लेते हैं, जैसे हमने बोला एक्स। तो जब हमने, जब हम when we were in tenth standard, ninth standard, तो हम वहाँ मैथमेटिक्स के जब क्वेश्चंस करते थे तो हम एज्यूम करते थे कि let the first number be x. तो x हमने क्या माना, एक सॉर्ट ऑफ कंटेनर ले लिया। तो we can call a variable as a container. तो हमने एक कंटेनर ले लिया जिसका नाम हमने दे दिया x, यानी कि उस लोकेशन का नाम हमने दे दिया x। फिर x इक्वल्स टू हम बोलते थे फाइव। तो हमने क्या किया, x के अंदर अब एक नंबर असाइन कर दिया। तो यहाँ पे वेरिएबल क्या है, x है, और x का डेटा क्या है, फाइव है। और यहाँ पे हम डेटा की बात कर रहे थे, डेटा टाइप्स की बात कर रहे थे, तो यहाँ पे डेटा किस टाइप का हो गया, अब न्यूमेरिक डेटा हो गया, नंबर वाला डेटा हो गया। तो there are different types of data जो हम आगे देखेंगे, बट यहाँ पे अभी हमने देखा वेरिएबल। तो what is a variable? Variable is a container which store different types of data. तो जैसा डेटा वैसा वेरिएबल। तो जब हम वेरिएबल को यूज करेंगे, उसके वेरिएबल को क्यों यूज करेंगे, डेटा को स्टोर करने के लिए। डिफरेंट टाइप के, अब अलग-अलग Programming लैंग्वेजेस में अलग-अलग तरीके से वेरिएबल्स को यूज किया जाता है। वेरिएबल्स को पहले डिफाइन किया जाता है, उसके बाद हम उसके अंदर वेरिएबल को, डेटा को स्टोर करते हैं। तो वेरिएबल डिफाइन करना, डेटा को स्टोर करना, ये चीजें हम देखेंगे कि कैसे डिफाइन किए जाते हैं, कैसे स्टोर किया जाता है। तो this is all about variable. तो variables are like x variable, y variable, z हो सकता है। इनको फिर हम अपने प्रोसेस में यूज करेंगे। जब वेरिएबल डाल दिया तो फिर वेरिएबल के बाद हम डेटा को इनपुट।